हेलो दोस्तों, नमस्कार। Santoshi IAS में आप सभी का स्वागत है। आज यहाँ पर हम पार्ट फोर लेकर आए हैं। पार्ट थ्री तक हमने अपलोड कर दिया है, जाके आप वीडियो देख लीजिए। अगर ये चारों पार्ट आप कर लेते हैं तो आपका लगभग 80 परसेंट करंट अफेयर कंप्लीट हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पर हम करंट अफेयर पूरा जनवरी से पूरे दिसंबर तक जितने मोस्ट इंपॉर्टेंट करंट अफेयर बने हैं वही करवा रहे हैं। और आपका ये एडुटेरिया मैगजीन है, उसका उसी का पूरा हम हम सिर्फ कलर में ला दिए हैं ताकि थोड़ा पढ़ने में आपको अच्छा लगे। और वही है जितना 500 क्वेश्चन दिया गया है पीछे, वही पूरा ए टू जेड है, ठीक है। तो सिर्फ आप क्या करिए, इसको पूरी तरह से रट जाइए, यहीं से क्वेश्चन आपका बन जाएगा, ठीक है। अब आज के बाद ये लास्ट हमारा ख़त्म हो रहा है, इसके बाद हम घटना सार करवाने वाले हैं। घटना सार आपका पूरा डिटेल में मिलेगा विद ऑप्शन के थ्रू, ऑब्जेक्टिव ऑप्शन के थ्रू मिलेगा, क्योंकि उसमें ऑब्जेक्टिव होता नहीं तो मैं ऑब्जेक्टिव के थ्रू करवाऊंगा। घटना सार आप पढ़ना स्टार्ट कर दीजिए, क्योंकि मैं उसका टेस्ट लूँगा। तो जो नए होंगे वो चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे ताकि आपको वीडियो मिलती रहे। तो चलिए हम देखते हैं अपना पहला क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन कह रहा है हमारा, कह रहा है राष्ट्रीय डेयरी अनुसंधान संस्थान, याद करिए, राष्ट्रीय डेयरी अनुसंधान संस्थान करनाल द्वारा तैयार की गई भारत की पहली क्लोन मादा बछड़े का नाम क्या है? तो बताइए उसका नाम क्या है? उसका नाम गंगा है। याद रखिएगा, गंगा उसका नाम है, ठीक है। किसके द्वारा तैयार की गई है? राष्ट्रीय डेयरी अनुसंधान करनाल द्वारा तैयार की गई है, करिए करनाल, ठीक है, हरियाणा वाला, याद रखिएगा। चलिए हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं अपना। नेक्स्ट क्वेश्चन देख रहे हैं, हाल ही में किस केंद्रीय मंत्रालय द्वारा A I for India 2.0, याद रखिएगा A I for India 2.0 launch किया गया है। तो किस मंत्रालय के द्वारा? कौशल विकास और उद्यमिता मंत्रालय के द्वारा। याद रखिएगा, कौशल विकास और उद्यमिता मंत्रालय के द्वारा। तीसरे नंबर का क्वेश्चन हम देखते हैं। तीसरा नंबर हमारा क्या कह रहा है? तीसरा नंबर कह रहा है, भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान दिल्ली आईआईटी दिल्ली ने भारत के बाहर अपना परिसर कहाँ स्थापित करने की घोषणा की है? तो बताइए कहाँ पर स्थापित करने की घोषणा की है? Abu Dhabi, Kuwait City, Dhaka या न्यूयॉर्क? तो याद रखिएगा अबू धाबी में भारत की आईआईटी ने अपना परिसर स्थापित करने की घोषणा की है। नेक्स्ट देखते हैं चौथे क्वेश्चन। चौथा देखते हैं, भूमि सम्मान 2023 पुरस्कार निम्नलिखित में से किस मंत्रालय द्वारा प्रदान किया गया है? तो किस मंत्रालय द्वारा प्रदान किया गया है? यहाँ सी होना चाहिए, केंद्रीय ग्रामीण विकास मंत्रालय द्वारा। तो भूमि सम्मान तो ये यही होगा, केंद्रीय ग्रामीण विकास मंत्रालय द्वारा, नहीं तो आप कंफ्यूज होंगे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। पांचवा क्वेश्चन कह रहा है, दुनिया की सबसे बड़े कार्यालय भवन के संदर्भ में कौन सा कथन सत्य है? तो दुनिया का जो सबसे बड़ा कार्यालय भवन है उसके बारे में कौन सा सत्य है? तो यहाँ पर बताइए कौन सा कथन सत्य है।
इसमें करा है इसका नाम सूरत डायमंड बोर्स रखा गया है। इसका निर्माण सूरत गुजरात में किया गया है। हाँ ये भी सही है, ये भी सही है। इसका पूरा नाम ढांचा नौ आयताकार स्तंभ के रूप में है। पैंतीस एकड़ में फैले पंद्रह मंजिल इमारत को बनाने में तीन हजार करोड़ रुपए लगे। तो इसमें आपका सभी सही है, डी वाला यहाँ डी होना सभी सही है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। छठवां क्वेश्चन कह रहा है राष्ट्रीय बहुआयामी गरीबी सूचकांक एक प्रगति समीक्षा 2023 के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो कौन सा कथन आपका सही है? तो ये इसमें कह रहा है इसे नीति आयोग द्वारा जारी की गई है, सही है। राष्ट्रीय बहुआयामी गरीबी सूचकांक नीति आयोग द्वारा जारी की जाती है। उत्तर प्रदेश में गरीबों की संख्या में सबसे ज़्यादा गिरावट दर्ज की गई है। तो हाँ, यूपी हमारा सबसे आगे है। यही ये वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रख लीजिएगा। इससे क्वेश्चन आपका बन सकता है कि बहुआयामी सूचकांक किसके द्वारा, नीति आयोग के द्वारा। उत्तर प्रदेश में गरीबों की संख्या में सबसे ज़्यादा गिरावट दर्ज की गई है, ये हमारे यहाँ हुआ है। तो ये आर ओ आर ओ के लिए, चाहे जिस UP पी सी एस के लिए के लिए चाहे अदर एग्जाम के लिए, यूपी पुलिस के लिए, सबके लिए इम्पोर्टेंट है, याद रखिएगा। राष्ट्रीय एम पी आई स्वास्थ्य और शिक्षा जीवन स्तर के तीन स्वरूप के रूप में महत्वपूर्ण आयामों के अभाव को मापता है। तो याद रखिएगा, एम पी आई किसको मापता है? स्वास्थ्य को मापता है, शिक्षा को मापता है और जीवन स्तर को। यही क्वेश्चन कई बार आया है कि इस एम पी आई किसको मापता है? स्वास्थ्य, शिक्षा और जीवन स्तर को मापता है। तो इसमें कौन सा आपका सही हो जाएगा? एक दो तीन सही हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। सातवां क्वेश्चन कह रहा है किस देश ने दुनिया का पहला मीथेन तरल ऑक्सीजन अंतरिक्ष रॉकेट कक्षा में लॉन्च किया? तो ये ऐसा कारनामा एक ही कंट्री करता है, तो कौन सा? चाइना करता है, तो ये चीन होगा। आठवां देखते हैं, आठवां क्या कह रहा है? आठवां कह रहा है निर्यात तैयारी सूचकांक 2022 सॉरी 2022 के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। केंद्र शासित प्रदेश तो छोटे राज्यों की श्रेणी में गोवा को पहला स्थान प्राप्त हुआ है। तो याद रखिएगा ये क्या कर रहा है, गोवा को पहला स्थान प्राप्त हुआ है निर्यात तैयारी सूचकांक में, तो ये एकदम सही है। कह रहा है तटीय राज्यों में तमिलनाडु शीर्ष राज्य बनकर उभरा है। तो हाँ, आपका तमिलनाडु भी शीर्ष, क्योंकि ऐसे तटीय राज्य है, यहाँ कोई सामान आता है तुरंत पास हो जाता है हर जगह, तो ये तमिलनाडु पहले स्थान पे है। गोवा भी यहाँ से आता है पहले स्थान पे। स्थल रुद्ध क्षेत्रों में हरियाणा इस सूचकांक में टॉप पर है। तो जो स्थल रुद्ध क्षेत्र है तो यहाँ पर जो हरियाणा है आपका यहाँ पे वो टॉप पे है, तो ये भी आपका सही है। तो आपका डी वाला सही हो जाएगा। कौन? डी वाला सही हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट देखते हैं।
यहाँ कह रहा है हेनले पासपोर्ट इंडेक्स 2023 पर विचार कीजिए। भारत अस्सीवें स्थान पे आ गया है। हाँ, भारत अस्सीवें स्थान पे आ गया है, ये आपका सही है। सिंगापुर पासपोर्ट की दुनिया में सबसे शक्तिशाली पोर्ट बन, पासपोर्ट बन गया है। तो अब तक जापान हुआ करता था, अब सिंगापुर हो गया है। तो कौन सा सही होगा? दोनों होगा सही है, एक और दो दोनों सही होगा। दसवां क्वेश्चन देखते हैं। हाल ही में देश की पहली सैटेलाइट नेटवर्क पोर्टल साइट, याद रखिएगा सैटेलाइट नेटवर्क पोर्टल साइट किस राज्य को मिलेगी? तो किस राज्य को मिलेगी? तो ये किसको मिलेगी? गुजरात को मिलेगी। याद रखिएगा गुजरात को मिलेगी सैटेलाइट नेटवर्क पोर्टल साइट। ग्यारह नंबर का क्वेश्चन देखते हैं। जुलाई 2023 में अंतर्राष्ट्रीय एनी पुरस्कार के लिए किसे चुना गया? तो ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, एनी अवार्ड। तो एनी तो थलिप्पर प्रदीप, याद रखिएगा दीप, तो एक दीप, एनी से एक दीप चाहिए, तो ए, एनी से एक दीप, थलिप्पल प्रदीप, किसको? थलिप्पर प्रदीप को मिला है। बारह नंबर का देखिए, अमेरिकी नौसेना के इतिहास में नौसंचालन का प्रमुख का पद संभालने वाली पहली महिला कौन बन गई है? तो बताइए नौसेना के, के संचालन का प्रमुख पद, तो ये बहुत बड़ा पद होता है, किसको मिला है? लीसा फ्रेंचटी को मिला है। याद रखिएगा लीसा फ्रेंचटी को मिला है। नेक्स्ट देखते हैं, इसमें कह रहा है किस राज्य ने honour of of dead body bill, याद रखिएगा honour of dead body bill 2023 पारित किया। तो किसने किया? तो ये राजस्थान ने किया। याद रखिएगा honour of dead body bill. चौदह नंबर का क्वेश्चन देखते हैं, ब्रिटिश प्रधानमंत्री का पॉइंट ऑफ लाइट पुरस्कार किसे प्रदान किया गया? पॉइंट ऑफ लाइट पुरस्कार किसे प्रदान किया गया? तो याद रखिएगा मोक्ष राय को प्रदान किया गया। किसको प्रदान किया गया? मोक्ष राय को प्रदान किया गया। पंद्रह नंबर का क्वेश्चन देखते हैं, कह रहा है निम्नलिखित में से किसके द्वारा भारत का पहला राष्ट्रीय electric freight platform e fast India sustainable transport के लिए electric freight accelerator Bharat launch किया गया? तो किसके द्वारा? तो याद रखिएगा वर्ल्ड रिसोर्सेज इंस्टीट्यूट के द्वारा और नीति आयोग के द्वारा, इन दोनों के द्वारा लॉन्च किया गया। वर्ल्ड रिसोर्सेज इंस्टीट्यूट के द्वारा और नीति आयोग के द्वारा। तो बी और सी दोनों सही हो जाएगा। सोलह नंबर का क्वेश्चन देखते हैं, हाल ही में भारत ने किस देश को स्वदेश निर्मित मिसाइल कार्बेट आईएनएस कृपाण उपहार में दिया है? तो कहें चलिए आप आईएनएस कृपाण को उपहार में लीजिए, आपके यहाँ कृपा करेगी। तो कौन था? वियतनाम। हमारा प्यारा भारत है तो वियतनाम इस साइड पड़ेगा, ठीक है, ये साउथ चाइना साइड में।
तो ये आपका लाओस हो गया और इधर इधर जो वियतनाम के बारे में एक आर ओ ए आर ओ में क्वेश्चन आया था कि मेकांग का डेल्टा कहाँ बनता है, तो मेकांग का डेल्टा वियतनाम में ही बनता है। आपका प्रीवियस ईयर में क्वेश्चन पूछा गया था आर ओ ए आर ओ में कि जो मेकांग नदी है उसका डेल्टा कहाँ बनता है, तो वियतनाम में। याद रखिएगा, ऐसे ऐसे फैक्ट हमारा जियोग्राफी चलता है वहाँ पे आप देखेंगे सब मैप के थ्रू करवाते हैं, तो यहाँ पर वियतनाम होगा, याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। कह रहा है अदाणी पावर ने एक डेडिकेटेड ट्रांसमिशन लाइन के लिए बांग्लादेश पावर डेवलपमेंट बोर्ड को उत्पादित बिजली आपूर्ति के लिए किस राज्य में सोलह सौ मेगावाट की क्षमता का थर्मल पावर स्थापित किया? तो बताइए किस राज्य में? तो ये है आपका झारखंड में। तो कोयला वोयला पाया जाता है झारखंड में, तो इसको स्थापित करने में कोई दिक्कत नहीं। तो ये झारखंड में स्थापित किया। यहाँ से बिजली कहाँ पर आप जाएगी? बांग्लादेश में उत्पाद हो, होके जाएगा, आपूर्ति की जाएगी। जुलाई 2023 में वैश्विक खाद्य नियामक शिखर सम्मेलन 2023 पहली बार जी ट्वेंटी कार्यक्रम के रूप में कहाँ आयोजित किया गया? तो बताइए पहली बार जी ट्वेंटी कार्यक्रम के रूप में कहाँ आयोजित किया गया? तो नई दिल्ली भारत में आयोजित किया गया। ठीक है, याद रखिएगा। 19 नंबर का क्वेश्चन देखते हैं। नीति आयोग द्वारा जारी निर्यात तैयारी सूचकांक 2022 के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो कौन सा कथन सही है? तो कौन सा कथन सही है? उपर्युक्त सभी कथन सही है, याद रखिएगा। केंद्र शासित प्रदेश और छोटे राज्यों की श्रेणी में गोवा को पहला स्थान मिला है, तो सही है। पहाड़ी हिमालयी राज्यों में उत्तराखंड शीर्ष पर स्थान पर है, तो ये भी सही है। इस सूचकांक में तमिलनाडु शीर्ष पर है, उसके बाद महाराष्ट्र है और कर्नाटक का स्थान है, तो ये नहीं कुछ महाराष्ट्र और कर्नाटक का। तो तमिलनाडु याद रखिए नीति आयोग की निर्यात तैयारी की सूचकांक में अभी आगे ही पढ़े थे, तो तमिलनाडु शीर्ष पे है, उसके बाद महाराष्ट्र है, फिर कर्नाटक है। तो याद रखिएगा ये यहाँ पे पहले स्थान पे है, फिर ये यहाँ दूसरे स्थान पे है, फिर यहाँ पे तीसरे स्थान पे है कर्नाटक। ठीक है, तमिलनाडु, महाराष्ट्र, कर्नाटक। और छोटे राज्यों में कौन सा है? तो देखिए छोटे राज्यों में गोवा। ठीक है, तो याद रखिएगा छोटे राज्यों में गोवा सबसे पहले स्थान पे है। ठीक है, उपर्युक्त सभी। बीसवां का देखते हैं। पुलिस के द्वारा छिपे आतंकवादियों का पता लगाने के लिए भारतीय सेना द्वारा किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश ने त्रिनेत्र टू अभियान का अभियान चलाया है? तो त्रिनेत्र टू अभियान किसको, तो ये आतंकवादी कहाँ आएंगे ज़्यादा? असम में तो आएंगे नहीं, या हिमाचल प्रदेश में आएंगे नहीं, आपका लद्दाख वहाँ क्या करेंगे बर्फ में, जम्मू कश्मीर में ही आएंगे, तो जम्मू कश्मीर याद रख लीजिए। अब इसके बाद देखिए 21 नंबर का, आत्मनिर्भर भारत नीति के तहत आठ एक्स मिसाइल और गोला बारूद बार्ज अनुबंध के तहत श्रृंखला का पहला barge L plus A M seven yard seventy five किसे सौंपा गया? तो बताइए इसको किसके सौंपा गया? नौसेना को सौंपा गया। हाल ही में लामा टू ए आई प्लेटफॉर्म किस कंपनी के द्वारा लॉन्च किया गया? लामा टू, तो लामा टू के किसके द्वारा लॉन्च किया गया? मेटा के द्वारा, यही फेसबुक वाला मेटा, ठीक है। लामा टू तो मेटा के द्वारा लॉन्च किया गया। तेईस नंबर का नॉर्थ चैनल को पार करने वाले दुनिया के सबसे कम उम्र के 18 और 125 साल के व्यक्ति कौन बने हैं? तो ये कौन बने हैं बताइए? तो ये कौन बने हैं? अंशुमन झिंगरन। तो याद रखिएगा नॉर्थ चैनल को, जो नॉर्थ चैनल कहाँ है, मतलब जो ये नॉर्थ चैनल है, ये इधर आपका फ्रांस पड़ता है, इधर आपका इंग्लैंड पड़ता है, बीच में नॉर्थ चैनल है। तो उसको कौन पास पास किया? झिंगरन। तो ज़्यादा झींगा नहीं, पानी में होता है झींगा, ऐसे याद कर लीजिए, झिंगरन तो झींगा, अंशुमन झिंगरन। वर्तमान में भारत के किस हाईकोर्ट में न्यायमूर्ति सुनीता अग्रवाल एकमात्र महिला मुख्य न्यायाधीश नियुक्त की गई है? तो किस हाई कोर्ट में? तो कौन सा हाई कोर्ट है? तो आपका गुजरात हाई कोर्ट, याद रखिएगा गुजरात हाई कोर्ट, ठीक है, Gujarat high court. Next question देखते हैं हम, पच्चीस नंबर क्वेश्चन, भारत सरकार ने किस मंत्रालय ने जीएम पोर्टल के माध्यम से खरीद के लिए बेस्ट इंगेजमेंट पुरस्कार जीता है? तो बताइए बेस्ट एंगेजमेंट पुरस्कार किसने जीता है? तो किसने जो कोयला मंत्रालय ने, याद रखिएगा कोयला मंत्रालय ने। नेक्स्ट देखते हैं, करा अपने पाँचवें अंतर्राष्ट्रीय मैच में शतक बनाने वाले पहले बल्लेबाज कौन बन गए हैं? मतलब जो अपना पाँचवां मैच खेल रहा था उसमें शतक बनाने वाले पहले बल्लेबाज कौन बन गए हैं? विराट कोहली, याद रखिएगा विराट कोहली अपने पाँचवें अंतर्राष्ट्रीय, मतलब टेस्ट में मिला लिया जाए, वनडे, टी ट्वेंटी सब कुछ मिला लिया जाए तो आपका विराट कोहली ने अपने पाँचवें मैच में शतक लगा दिया था। अब यहाँ देखते हैं अखिल भारतीय बाघ अनुमान 2022, याद रखिएगा अखिल भारतीय बाघ अनुमान 2022, याद रखिए, सॉरी हाँ, विस्तृत रिपोर्ट के संदर्भ में कौन सा कथन सत्य है? तो बताइए कौन सा कथन सत्य है? बाघों की सबसे बड़ी आबादी सात सौ पचासी मध्य प्रदेश में है। तो याद रखिएगा बाघों बाघों की सबसे बड़ी आबादी सात सौ पचासी मध्य प्रदेश में सही है, एकदम सही है। टाइगर रिजर्व के भीतर बाघों की सर्वाधिक संख्या जिम कार्बेट में है, तो ये भी सही है। जिम का अगर कोई टाइगर टाइगर रिजर्व देखा जाए तो सबसे ज़्यादा किस टाइगर रिजर्व में है? जिम कार्बेट में है, तो ये भी उत्तराखंड वाला।
ठीक है, तो ये भी सही है। भारत दुनिया का लगभग पचहत्तर परसेंट बाघ की आबादी का हैबिटेट बना हुआ है। तो भारत में पचहत्तर परसेंट, पूरे इंडिया में भारत में पचहत्तर परसेंट बाघ की आबादी है, तो इनमें से सभी हो जाएगा। यहाँ देखते हैं, लिखा गया है जुपिटर थ्री के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो बताइए जुपिटर थ्री के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। यह दुनिया का सबसे बड़ा वाणिज्यिक संचार उपग्रह है। हाँ सही है। इसे फाल्कन हैवी रॉकेट द्वारा लॉन्च किया गया। इसे इसरो द्वारा भेजा गया। तो इसरो द्वारा नहीं, जब फाल्कन हैवी रॉकेट द्वारा लॉन्च किया गया, ये सही है, ये सही है। ठीक है, तो आपका कौन सा सही है? एक और दो, एक और दो सही है। यहाँ किस राज्य ने भारत की पहली ऑनलाइन गेमिंग अकादमी स्थापित करने की घोषणा की? ऑनलाइन गेमिंग अकादमी कौन स्थापित करेगा? तो ये मध्य प्रदेश स्थापित किया करेगा। अभी कम ही गेम हो रहे थे, शायद अब ज़्यादा ही गेम होंगे। मध्य प्रदेश। निम्नलिखित में से किस रेलवे स्टेशन को संस्कृत विरासत बहाली और संरक्षण के लिए यूनेस्को एशिया प्रशांत मेरिट पुरस्कार प्राप्त हुआ है? तो बताइए किसको प्राप्त हुआ है? बकुला रेलवे स्टेशन को। याद रखिएगा, बकुला रेलवे स्टेशन को। इकतीस नंबर का क्वेश्चन देखते हैं। हाल ही में किस संगठन ने global climate litigation report 2023 status review प्रकाशित की है? तो किसने प्रकाशित की है? तो यो ये किसने प्रकाशित है? यूएनईपी। याद रखिएगा, यूएनईपी ने आपका ग्लोबल क्लाइमेट लिटिगेशन रिपोर्ट 2023 प्रकाशित की है। यहाँ देखिए बत्तीस नंबर का question, world series cultural forum का हिस्सा बन, बनने वाला पहला भारतीय शहर कौन बन गया है? तो ये पहला भारतीय शहर कौन बन गया है? तो याद रखिएगा बंगलौर बन गया है पहला भारतीय शहर शहर वर्ल्ड सीरीज कल्चरल फोरम का हिस्सा बनने वाला बंगलौर। तैंतीस नंबर क्वेश्चन देखते हैं। 28 जुलाई 2023 को निम्नलिखित में से कौन सा दिन एक जीवन एक जिगर की थीम के साथ मनाया गया? तो एक जीवन एक जिगर, तो विश्व हेपेटाइटिस दिवस। याद रखिएगा विश्व हेपेटाइटिस दिवस। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। भारतीय मूल की अनीता आनंद को निम्नलिखित में से किस देश में ट्रेजरी बोर्ड का अध्यक्ष नियुक्त किया गया है? तो बताइए किस ये इनको किस देश में ट्रेजरी बोर्ड का अध्यक्ष नियुक्त किया गया है? तो अभी हमारा जिसके साथ झगड़ा चल रहा था, कनाडा। नई दिल्ली प्रगति मैदान में निर्मित अंतर्राष्ट्रीय प्रदर्शनी सह सम्मेलन केंद्र परिसर का क्या नाम रखा गया है? तो उसका क्या नाम है? भारत मंडपम रखा गया है, भारत मंडपम। ठीक है।
छत्तीस का देखिए, एशियाई एथलेटिक्स चैंपियन में 100 मीटर बाधा दौड़ में पहला स्वर्ण पदक किसने जीता है? किस भारतीय ने जीता है? तो बताइए किस भारतीय ने जीता है? ज्योति यारा राजी ने जीता है। याद रखिएगा ज्योति यारा राजी ने जीता है। सैंतीस नंबर का देखिए, आईएसएसएफ जूनियर निशानेबाजी विश्व चैंपियनशिप 2023 से संबंधित निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। इसका क्या है बताइए। इसका आयोजन दक्षिण कोरिया में किया गया है, तो हाँ सही है। इस भारत इस चैंपियन में दूसरे स्थान पर रहा है। भारतीय निशानेबाजी ने छः स्वर्ण, छः रजत और पाँच कांस्य जीता है, ये भी सही है। कुल सत्रह पदक हासिल किए, तो इसमें कौन सा सही है? आपका तीनों सही है। याद रखिएगा आपका तीनों सही है। अड़तीस नंबर का देखते हैं, गुजरात के पहले ग्रीनफील्ड हवाई अड्डे का उद्घाटन किस जिले में किया जाएगा? तो बताइए किस जिले में किया जाएगा गुजरात के पहले ग्रीनफील्ड हवाई अड्डे का? तो राजकोट में किया जाएगा। याद रखिएगा राजकोट में। उनतालीस नंबर का देखिए, किस फार्मूला वन टीम ने लगातार बारह ग्रैंड प्रिक्स जीतने का रिकॉर्ड बनाया है? तो ये भी अपने आप में रिकॉर्ड है, तो रेड बुल ने। याद रखिएगा रेड बुल ने। चालीस नंबर का देखते हैं, किस राज्य केंद्र शासित प्रदेश ने भारत की पहली कैनबिस मेडिसिन परियोजना का नेतृत्व किया है? तो किसने किया है? जम्मू कश्मीर ने किया है। याद रखिएगा जम्मू कश्मीर ने किया है। इकतालीस नंबर का देखिए, हाल ही में किस भारतीय जोड़ी ने कोरिया ओपन 2023 का खिताब अपने नाम किया है? तो किसने किया है? सात्विक साईराज और चिराग शेट्टी ने। याद रखिएगा सात्विक साईराज और चिराग शेट्टी ने कोरिया 2023 का अपने नाम किया है। बयालीस नंबर का क्वेश्चन देखते हैं, हाल ही में अमेरिकी सेना का नेतृत्व करने वाली पहली महिला कौन बन गई है? तो अमेरिकी सेना की नेतृत्व करने वाली तो अभी बताए हैं कौन सी सेना, नौसेना थी। तो ये आ, आया था क्वेश्चन, लिसा फ्रेंचटी, लिसा फ्रेंचटी बन गई हैं। तिरालीस नंबर का क्वेश्चन देखिए, हाल ही में जारी क्यूएस वर्ल्ड स्टूडेंट सिटीज 2023 रैंकिंग में कौन सा संबंध मतलब सत्य है? तो QS best city student cities, कहाँ पे अच्छा स्टूडेंट के रहने के लिए अच्छा माहौल मिल जाता है, ठीक है, जैसे आपका दिल्ली हो गया, कोटा हो गया, प्रयागराज, कानपुर, ऐसे ऐसे स्थान बताइए कौन सा है। तो कौन सा आपका यहाँ लिखा गया है, मुंबई छात्रों के लिए सर्वश्रेष्ठ शहर है। हाँ अच्छा, मुंबई का दर्जा दिया गया है, इसकी रैंकिंग 118 है। तो मुंबई में मूवी वूवी भी देख लेंगे एक आध दो ठीक, ठीक है, छात्र तो संडे उंडे को मूवी देख सकते हैं। तो चलिए सही है। इस रैंकिंग में लंदन शीर्ष पर रहा है, तो मतलब अगर लंदन देखा, पूरे वर्ल्ड में देखा जाए तो लंदन सही है, शीर्ष पे है। तो हाँ ये पुरानी सिटी है, लोग जाना चाहते होंगे। इस रैंकिंग में भारत का कोई शहर टॉप हंड्रेड में जगह नहीं बना पाया है। तो हाँ सही है, भारत का कोई भी टॉप हंड्रेड में जगह नहीं बना पाया है। एक सौ अठारहवें रैंक पे मुंबई को दर्जा दिया गया है, तो ये भी डी सही है। चलिए चौवालीस नंबर का देखते हैं। हाल ही में किस राज्य सरकार ने एच एस सी संघों को गतिशीलता सहायता प्रदान के लिए मिशन शक्ति स्कूटर योजना को मंजूरी दी है? तो मिशन शक्ति स्कूटर कौन सा मतलब राज्य सरकार ने दिया है? तो ये उड़ीसा ने दिया है। तो याद रखिएगा उड़ीसा ने मिशन शक्ति योजना को मंजूरी दी है। हाल ही में किस राज्य ने पहला ट्रांसजेंडर जन्म प्रमाण पत्र जारी किया गया है? हाल ही में किस राज्य में पहला ट्रांसजेंडर जन्म प्रमाण पत्र जारी किया गया है? तो ये राजस्थान में, याद रखिएगा राजस्थान में। छियालीस नंबर का क्वेश्चन देखते हैं। हाल ही में जिनेवा स्कूल ऑफ डिप्लोमेसी ने किसे डॉक्टरेट के मानद उपाधि से सम्मानित किया गया है? तो ये शशि थरूर जी, शशि थरूर जी, याद रखिएगा। यहाँ पे लिखा गया है हाल ही में हाल सॉरी हाल ही में भारतीय इतिहास में दूसरे सबसे लंबे समय तक मुख्यमंत्री रहने वाले व्यक्ति कौन बन गए हैं? तो बताइए। तो यही उड़ीसा वाला फिर न्यूज आ गया है। तो नवीन पटनायक जी कहाँ के मुख्यमंत्री हैं? उड़ीसा के मुख्यमंत्री हैं। केंद्रीय संस्कृति मंत्रालय के अनुसार दुनिया का सबसे बड़ा संग्रहालय युगे युगीन भारत का निर्माण किस शहर में किया जाएगा? तो युगे युगीन भारत का निर्माण भारत मंडपम और युगे युगीन दोनों नई दिल्ली में। उनचास नंबर क्वेश्चन देखते हैं। ग्लोबल फायर पावर रिपोर्ट के अनुसार दुनिया की सबसे शक्तिशाली सेनाओं में भारत का कौन सा स्थान कौन सा है? तो मतलब ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत बार पूछा जाता है। एक बार उसमें पेपर में पूछा गया था आपका ईपीएफओ में, ईपीएफओ पेपर था, उसमें पूछा गया था कौन सा सबसे शक्तिशाली सेनाओं में भारत का स्थान है। तो हमारा चौथा स्थान है, याद रखिएगा चौथा स्थान है ग्लोबल फायर पावर इंडेक्स में। वर्ष वर्ष का सर्वश्रेष्ठ एशियाई अंडर ट्वेंटी पुरुष एथलीट्स का खिताब पाने वाले पहले भारतीय कौन बन गए हैं? तो बताइए कौन बन गए हैं? सेल्वा पर्थु तिमुरन, याद रखिएगा सेल्वा पर्थी तुमरन बन गए हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। जुलाई 2023 में ग्रीन हाइड्रोजन पर अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन आईसीजीएच 2023 का आयोजन किस शहर में हुआ? तो किस शहर में हुआ? याद रखिएगा नई दिल्ली में हुआ। बावन नंबर का क्वेश्चन देखिए, शंघाई सहयोग संगठन से संबंधित निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए, इसमें कौन सा कथन सही है? तो पहला क्वेश्चन कह रहा है तेईसवें शिखर सम्मेलन में ईरान नौवें सदस्य के की सदस्यता प्राप्त की। तो हाँ, नौवें सदस्य के रूप में शंघाई सहयोग सहयोग संगठन में ईरान को मिला जगह, सही है ये। भारत ने इस शिखर सम्मेलन की अध्यक्षता की, की जिसका थीम सुरक्षित शंघाई सहयोग संगठन की ओर, टूवर्ड्स ए सिक्योर एससीओ, याद रखिएगा यही है टूवर्ड्स सिक्योर ए एससीओ।
ठीक है, तो ये दोनों सही है आपका। तिरपन नंबर का क्वेश्चन देखिए, विदेश मंत्रालय के अनुसार भारत के बाहर पहला आईआईटी परिसर किस देश में स्थापित किया जाएगा? तो बताइए, भारत के बाहर पहला आईआईटी परिसर किस देश के बाहर आयोजित किया जाएगा? तो जांजीबार तंजानिया, याद रखिएगा, तो जांजीबार तंजानिया। एक आईआईटी दिल्ली अपना परिसर अबू धाबी में स्थापित कर रहा है, ठीक है, उसको भी याद रखिएगा, नहीं तो कंफ्यूज हो जाइए। जुलाई 2023 में किन दो देशों ने दशक में पहली बार नए राजदूतों की घोषणा करके अपने राजनीतिक संबंधों को उन्नति दी? तो बताइए कौन? मिस्र और तुर्की ने। तो अपने राजनीतिक संबंधों को मजबूत किया मिस्र और तुर्की ने। ये कह रहा है डीजीसीए ने एक राज्य के पहले उड़ान प्रशिक्षण संगठन को मान्यता दी। तो किस राज्य के पहले उड़ान प्रशिक्षण को मान्यता दी? तो याद रखिएगा तमिलनाडु। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। छप्पन नंबर का क्वेश्चन क्या कह रहा है, विश्व निवेश रिपोर्ट 2023 के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। यह अंकटाड द्वारा जारी किया गया है विश्व निवेश रिपोर्ट, याद रखिएगा सही है। 2022 के दौरान भारत में एफडीआई का प्रवाह उनचास डॉलर मतलब उनचास बिलियन डॉलर था, याद रखिएगा उनचास बिलियन डॉलर था, ये भी सही है, ये भी सही है। ये 2022 के दौरान भारत में दुनिया में सबसे ज़्यादा एफडीआई, ये गलत है। तो आपका एक और दो आपका सही है। कौन सा? एक और दो सही है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। सत्तावन, हाल ही में भारत की पहली महिला पुरुष ड्रोन यूनिट कहाँ लॉन्च की गई है? भारत की पहली महिला पुलिस ड्रोन यूनिट कहाँ लॉन्च की गई है? चेन्नई में, याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। पुलिस ड्रोन यूनिट, भारत की पहली पुलिस ड्रोन यूनिट, महिला में पढ़ रहा था क्या, सॉरी इसके लिए। भारत की पहली पुलिस ड्रोन यूनिट, याद रखिएगा, पहली पुलिस ड्रोन यूनिट चेन्नई में लॉन्च की गई पुलिस ड्रोन यूनिट। अट्ठावन नंबर का देखिए, बंगलुरु के श्री कांतीरावा स्टेडियम में सैफ, याद रखिएगा, सैफ चैंपियनशिप ट्रॉफी 2023 कुवैत को हराकर किस देश ने जीती? तो बताइए कुवैत को हराकर किस देश ने जीती? तो हमने कौन सा देश जीता? भारत ने जीता। सैफ चैंपियंस 2023 ट्रॉफी कुवैत को हराकर भारत ने जीता, इंपॉर्टेंट है। एक जुलाई 2023 से सुपरमार्केट में प्लास्टिक उत्पाद बैग पर प्रतिबंध लगाने वाला पहला देश कौन बन गया है? तो बस कहा कि अब सुपरमार्केट जो आता है उसमें बैग प्लास्टिक नहीं आ, आ, आएगा। तो क्लाइमेट से संबंधित सबसे ज़्यादा वर्क कौन करता है? न्यूजीलैंड करता है, क्योंकि न्यूजीलैंड को ही डर है कि क्लाइमेट, अगर देखिए ये न्यूजीलैंड है, ये ये नॉर्थ न्यूजीलैंड, ये साउथ न्यूजीलैंड, तो ये अब पूरी तरह से समुद्र में पैसिफिक, अगर ग्लोबल वार्मिंग बढ़ेगी तो ये पूरा डूब जाएगा, ठीक है, न्यूजीलैंड पहले डूबेगा। तो इसीलिए ये बहुत ज़्यादा अब प्रयास करता है क्लाइमेट पर न्यूजीलैंड, और करना भी चाहिए। कह रहा है ग्रामीण क्षेत्रों में पीने योग्य नल के पानी को पानी के प्रावधान के साथ साथ राज्य में हरित क्षेत्र का विस्तार करने के उद्देश्य से किस राज्य में वन टैप वन ट्री अभियान की शुरुआत की गई? तो वन टैप वन ट्री की शुरुआत, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अपने उत्तर प्रदेश से तो इम्पोर्टेंट है, ठीक है। तो वन टैप वन ट्री की शुरुआत कहाँ की गई? उत्तर प्रदेश में की गई, याद रखिएगा। इकसठ नंबर का क्वेश्चन, किस राज्य में दुनिया के सबसे बड़े रामायण मंदिर का निर्माण किया जा रहा है? तो किस राज्य में दुनिया के सबसे बड़े रामायण मंदिर का निर्माण किया जा रहा है? तो उत, उत, बिहार में किया जा रहा है, उत्तर प्रदेश में मत याद रखिएगा कि, कि अयोध्या में वो ये रामायण मंदिर है, याद रखिएगा रामायण। उत्तर प्रदेश में सिर्फ एक ही चीज़ याद रखिए, टैप वन ट्री, ठीक है, याद रखिए वन टैप वन ट्री याद रखिएगा। बासठ नंबर का क्वेश्चन देखिए, भारतीय, इसका मैंने क्वेश्चन आंसर बता दिया था ना, इसका दुनिया का सब सबसे बिहार में, ठीक है, इसका बिहार होगा आंसर, अगर ना बताया होगा तो बता दिया। भारतीय भूवैज्ञानिक सर्वेक्षण ने किस राज्य के सुंदरगढ़ वन प्रभाग में एक प्राकृतिक आर्क की खोज की? तो बताइए एक प्राकृतिक आर्क की खोज कहाँ की गई? उड़ीसा में, ठीक है, ये अपना प्यारा भारत, यहाँ उड़ीसा है। यहाँ देखो, कोरिया गणराज्य के बुसान में आयोजित एशियाई कबड्डी चैंपियनशिप 2023 का खिताब किसने जीता? तो बताइए ये किसने जीता? तो याद रखिएगा ये भारत ने जीता, याद रखिएगा भारत ने जीता इसको। सैफ भी किसने जीता? भारत ने। किसको हरा के? कुवैत को हरा के सैफ चैंपियंस ट्रॉफी भारत ने जीत लिया था। चौंसठ नंबर का देखिए, हाल ही में किस देश ने नई मिसाइल तकनीक विकसित करने के लिए hypersonic guided vehicles V max का पहला परीक्षण किया? तो किसने किया? तो इसने याद रखिएगा फ्रांस ने किया। जुलाई 2023 में देश के पहले सहकारी संचालित सैनिक स्कूल का उद्घाटन किस राज्य में किया गया? तो किस राज्य में किया गया? तो याद रखिएगा सहकारी संचालित सैनिक स्कूल, ठीक है, सैनिक स्कूल का उद्घाटन किस राज्य में किया गया? गुजरात में किया गया, ठीक है। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखिएगा। सहकारी संचालित मतलब जो सहकार मतलब कुछ लोग मिलकर वे एक सैनिक स्कूल चला रहे हैं, वो गुजरात में। सिक्सटी सिक्स देखिए, हाल ही में किस देश ने भारत की पहली महिला कबड्डी लीग की मेजबानी की? तो भारत की पहली महिला कबड्डी लीग की मेजबानी की किसने? दुबई ने की, याद रखिएगा दुबई ने की।
सिक्सटी एट का देखिए, बंगलौर के श्री कांतिराव स्टेडियम में सैफ चैंपियनशिप 2023 कुवैत को हराकर किसने जीता? तो याद रखिएगा ये किसने जीता? ये आपका भारत ने जीता। वही क्वेश्चन आ गया, फिर क्या सुपरमार्केट वाला आ गया, फिर वही क्वेश्चन। हाँ, ये आपका रिपीट ही हो रहा है, न्यूजीलैंड, ठीक है, शायद रिपीट हो, कहाँ तक रिपीट हो रहा है। ये वन ट्री वन प्रोडक्ट कौन है? उत्तर प्रदेश। रामायण मंदिर, ये देखिए यहाँ क्वेश्चन रिपीट हो गया, शायद वो दो बार आपका पेस्ट हो गया था, ठीक है। ये देखिए इसमें कौन सा है? भूवैज्ञानिक संरक्षण सुंदरगढ़ प्राकृतिक आर्क, तो ये उड़ीसा। अब देखिए यहाँ पर देखते हैं, ये क्वेश्चन देखते हैं, यहाँ से रिपीट नहीं। हाल ही में किस देश ने भारत की पहली महिला कबड्डी लीग की मेजबानी की? तो पहली महिला कबड्डी लीग की मेजबानी किसने की? तो ये दुबई ने की। भारत की पहली महिला कबड्डी लीग की, लीग की मेजबानी दुबई ने की। फिर से पढ़ लीजिए, हाल ही में किस देश ने भारत की पहली महिला कबड्डी लीग की मेजबानी दुबई ने की? जैसे हमारा आईपीएल कभी कभी चला जाता उधर, ऐसे ही। सतहत्तर का देखते हैं, देश का पहला ईपीआर क्रेडिट पाने वाला नगर निगम कौन सा है? तो ईपीआर क्रेडिट पाने वाला नगर निगम बता दीजिए ये कौन सा है? तो ये इंदौर नगर नगर निगम, याद रखिएगा इंदौर नगर निगम है। अठहत्तर नंबर का क्वेश्चन देखते हैं, अगस्त 2023 में भारत अफ्रीका अंतर्राष्ट्रीय मोटा अनाज सम्मेलन का आयोजन कहाँ किया गया? तो कहाँ किया गया? नैरोबी केन्या में किया गया। याद रखिएगा नैरोबी केन्या में किया गया। उन्यासी का देखते हैं, विश्व के सर्वश्रेष्ठ देशों की रिपोर्ट 2023 के संबंध में कौन सा कथन सत्य है? बताइए कौन सा कथन सत्य है। कह रहा है स्विट्जरलैंड ने विश्व के सर्वश्रेष्ठ देश का खिताब जीता है, याद रखिएगा विश्व के सर्वश्रेष्ठ देशों की रिपोर्ट में तो कौन सा जीता है? स्विट्जरलैंड ने जीता। सही। विश्व भारत विश्व के सर्वश्रेष्ठ देश की लिस्ट में तीस नंबर पर है। इस रिपोर्ट में यूरोपीय देशों में से 25 में से 16 स्थान हासिल किए हैं। सही है, डी, इसमें सभी सही है। अस्सी क्वेश्चन देखिए, विंबलडन ओपन 2023 संबंधित निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पुरुष एकल का खिताब कार्लोस अल्कराज ने जीता है। तो विंबलडन याद रखिएगा पुरुष का, का खिताब किसने जीता है? कार्लोस अल्कराज ने जीता है। महिला एकल का खिताब मार्केटा बोंद्रोसोवा ने जीता है। तो ये दोनों सही है। तो विंबलडन का विंबलडन बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है, कार्लोस अल्कराज ने और मार्केटा बोंद्रोसोवा ने जीता है। पहला और दूसरा दोनों ही सही है।
यहाँ पर देखिए इक्यासी नंबर का क्वेश्चन कह रहा है, सुप्रीम कोर्ट के फैसले के अनुसार सभी आरोपियों को निम्नलिखित में से किसके तहत चुप रहने का अधिकार है? तो किसके तहत चुप रहने का अधिकार है? तो भारतीय संविधान के अनुच्छेद 20 के तहत। याद रखिए पॉलिटी का क्वेश्चन है, भारतीय संविधान के अनुच्छेद 20 तीन के अनुसार सभी आरोपियों को चुप रहने का अधिकार होता है, सुप्रीम कोर्ट ने कहा है। चंद्रयान थ्री के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला कह रहा है इसे G S L V mark three rocket से लॉन्च किया गया है, ये तो सही है, G S L V three mark rocket से लॉन्च किया गया। इसे 14 जुलाई 2023 को लॉन्च किया गया है। हाँ, इसके लैंडर का नाम विक्रम विक्रम है, तो हाँ ये भी सही है, इसके लैंडर का नाम विक्रम है। तो 14 जुलाई 2023 को लॉन्च किया गया है, इसके लैंडर का नाम विक्रम है, इसे G S L V mark three rocket से लॉन्च किया गया है, तो तीनों सही है, याद रखिएगा। 83 नंबर का क्वेश्चन देखते हैं, भारतीय भारतीय छात्रों ने किस देश में आयोजित चौंतीसवें अंतर्राष्ट्रीय जीव विज्ञान ओलंपियाड में चार स्वर्ण पदक जीता? तो बताइए किसमें? संयुक्त अरब अमीरात में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं 84 का, किस देश के राष्ट्रपति द्वारा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को Grand Cross of the Legion of the Honour पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? Grand Cross of the Honour of the Legion, तो याद रखिए ये फ्रांस के द्वारा। 85 नंबर का क्वेश्चन, किस केंद्रीय मंत्रालय ने अटल बायो अभ्युदय योजना, ठीक है, शुरू की है? तो अभ्युदय योजना किसने शुरू की है? याद रखिएगा आपका सामाजिक और न्याय न्याय और अधिकारिता मंत्रालय ने, सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्रालय ने शुरू की है। छियासी नंबर का क्वेश्चन देखिए, आयरलैंड के लिमरिक तीरंदाजी के रिकर्व वर्ग में यूथ वर्ल्ड चैंपियनशिप जीतने वाले पहले भारतीय कौन बन गए हैं? तो ये पहले भारतीय कौन बन गए हैं? तो याद रखिएगा पार्थ सालुंखे, पार्थ सालुंखे बन गए हैं। कौन? पार्थ सालुंखे बन गए हैं। 87 नंबर का याद रखिएगा कौन सा, जुलाई 2023 में किस किस देश ने भारत अफ्रीका अंतर्राष्ट्रीय बाजरा सम्मेलन की मेजबानी की? तो भारत अफ्रीका अंतर्राष्ट्रीय बाजरा सम्मेलन की मेजबानी किसने की? तो ये याद रखिएगा केन्या ने किया, केन्या ने किया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, कह रहा है एडगर्स रिकविक्स यूरोपीय संघ यू के पहले खुले तौर पर समलैंगिक राष्ट्र प्रमुख बन गए हैं, यह किस देश के नए राष्ट्रपति बने हैं? तो ये किस देश के? लताविया के नए राष्ट्रपति बने हैं। 89 का देखते हैं, 2023 के वैश्विक शांति सूचकांक के संदर्भ में निम्नलिखित कौन सा विचार कीजिए, कौन सा सही है? भारत को 126वां स्थान पड़ा प्राप्त हुआ है, तो ये भी सही है। आयरलैंड दुनिया का सबसे शांतिपूर्ण देश है, तो हाँ ये भी आपका सही है। आयरलैंड वो आइसलैंड है, आयरलैंड नहीं, आइसलैंड दुनिया का सबसे शांतिपूर्ण देश है, तो ये बहुत दिन से रह रहा है पहले स्थान पे, ठीक है, क्योंकि आइस मतलब ठंडा ठंडा रहे शांति रहेगा, गर्म रहेगा तो शांत कहाँ रहेगा, तो आइस से याद रखिएगा आइस शांतिपूर्ण देश है। अफगानिस्तान दुनिया का सबसे कम शांतिपूर्ण देश है, तो ये भी सही है, वहाँ पर हमेशा आतंकवादी ही रहते हैं, तो आपका डी वाला तीनों सही है। नब्बे का देखिए, गैलेलियम एवं जर्मेनियम का सबसे बड़ा उत्पादक और निर्यातक देश कौन सा है? गैलेलियम और जर्मेनियम का तो चाइना है। किस स्थान पर लम, लंबनी वस्तुओं के सबसे बड़े प्रदर्शन का गिनीज विश्व रिकॉर्ड में रिकॉर्ड बनाया गया? तो ये हम्पी में रिकॉर्ड बनाया गया। 92 का देखते हैं, हाल ही में मिशेल बुलाक किस संस्था के पहले महिला प्रमुख बन गई हैं? तो मिशेल बुलाक किस संस्था की पहली महिला प्रमुख बन गई हैं? ऑस्ट्रेलिया के केंद्रीय बैंक की। याद रखिएगा ऑस्ट्रेलिया के केंद्रीय बैंक की पहली महिला प्रमुख बन गई हैं। 93 का देखते हैं, 93 में कह रहा हाल ही में हुए नियुक्त के संबंध में कौन सा कथन सत्य है? तो कौन सा कथन आपका सत्य है? पहला कह रहा है के राजा रामन आरबीआई के कार्यकारी निर्देशक, तो हाँ ये आपका सही है। Shavkat Mirziyoyev I S F S C A का नया चेयरमैन, ये भी सही है। पी वासुदेवन उज्बेकिस्तान के नए राष्ट्रपति, तो पी वासुदेवन उज्बेकिस्तान के नए राष्ट्रपति, इनमें से सभी, तो इनमें से सभी हो जाएगा। वासुदेवन याद रखिएगा, नहीं तो आप कंफ्यूज हो जाए, उज्बेकिस्तान के नए राष्ट्रपति। 94 का देखते हैं, विश्व तीरंदाजी युवा चैंपियनशिप 2023 में रिक्यूरिव वर्ग में गोल्ड जीतने वाले पहले भारतीय कौन बने हैं? ठीक है, तो कौन बने हैं? पार्थ सालुंखे बने हैं। अब यहाँ देखिए, 12 जुलाई 2023 को नाटो शिखर सम्मेलन का आयोजन किस देश में किया गया? तो नाटो शिखर सम्मेलन का आयोजन याद रखिए इंपॉर्टेंट है, लिथुआनिया में किया गया, लिथुआनिया में किया गया। यहाँ देखिए, Canada open badminton 2023 men single का खिताब किस भारतीय खिलाड़ी ने जीता? तो किसने जीता? लक्ष्य सेन है, ये भी इंपॉर्टेंट है। तो लक्ष्य सेन ने कनाडा ओपन बैडमिंटन 2023 मेन सिंगल का खिताब जीता। 97 का देखते हैं, उड़ीसा के राउरकेला में खेले गए तेरहवीं जूनियर महिला राष्ट्रीय हॉकी चैंपियनशिप का खिताब किसने जीता? 97 का बताइए किसने जीता? तो किसने जीता? मध्य प्रदेश में जीता। उड़ीसा के राउरकेला में खेले गए जूनियर हॉक जूनियर महिला हॉकी चैंपियनशिप मध्य प्रदेश।
98 का देखते हैं, कृषि संग्रहालयों की पहली बैठक का आयोजन कहाँ किया गया? तो कृषि संग्रहालयों का पहली बैठक का आयोजन कहाँ किया गया? तो पंजाब में किया गया। ठीक है, तो पंजाब में किया गया। प्लीज़ जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है सब्सक्राइब कर लेंगे। आपके पेपर तक, चाहे आपका कोई भी पेपर हो, यहाँ पर मटेरियल मिलते रहेंगे। ठीक है, और एक जेन्युइन आराम, मतलब आपको हिंदी का पूर्वावलोकन चाहिए या आपका बायो का पूर्वावलोकन चाहिए, हिस्ट्री का चाहिए या ज्योग्राफी का चाहिए, जाइए पूरा प्लेलिस्ट बना है, सीरियल से पूरा बना है, वहाँ पर आप विजिट करके देख लीजिए। सभी क्वेश्चन आपका प्रीवियस ईयर में पूछे गए हैं। चलिए यहाँ पर देखते हैं, भारत के पहले वैदिक थीम आधारित वेद वन पार्क का उद्घाटन कहाँ किया गया है? बताइए, वेद वन पार्क का उद्घाटन कहाँ गया? तो ग्रेटर नोएडा, याद रखिएगा, ग्रेटर नोएडा में वेद वन पार्क का उद्घाटन किया गया है। नेक्स्ट देखें सौ नंबर का क्वेश्चन, डेढ़ सौ क्वेश्चन है। ठीक, हाल ही में विश्व बाधिर युवा बैडमिंटन चैंपियनशिप कहाँ आयोजित किया गया? विश्व बाधिर तो ब्राजील में। हमने कहा था, आपसे प्रॉमिस किया था कि हम 500 क्वेश्चन इनको करवा दूंगा और ये हमने पूरा किया। पूरा 500 क्वेश्चन मैंने आपको करवाया है चार पार्ट में लाकर, वन टू थ्री फोर इस पार्ट में हमने एक पूरा मैराथन नहीं लिया है। हम कहे आप थोड़ा थोड़ा पढ़ेंगे तो ज़्यादा आपको समझ में आ जाएगा। ठीक है, अब नेक्स्ट देखते हैं 101 नंबर का, भारत के किस हवाई अड्डे का अड्डे पर देश की पहली एलिवेटेड टैक्सी वे शुरू की गई है? टैक्सी शुरू की गई है, बताइए किस हवाई? तो इंदिरा गांधी हवाई अड्डा जो दिल्ली में है, याद रखिएगा। 102 नंबर का, व्यक्ति और संबंधित क्षेत्र, हुन मैनेट कंबोडिया के प्रधानमंत्री, संजय कुमार अग्रवाल केंद्रीय प्रत्यक्ष और सीमा शुल्क बोर्ड के अध्यक्ष, ठीक है, ये भी सही है, ये भी सही है। अनवर उल हक कक्कड़ पाकिस्तान के कार्यवाहक पीएम, तो अभी जो पाकिस्तान के चुनाव होने वाला है ना, तो उस समय कार्यवाहक पीएम बनाया जाता है, तो कौन है? तीनों सही हैं। 103 नंबर का देखते हैं, निम्नलिखित पुस्तक और उनके लेखक के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो चलिए देखते हैं, हाउ प्राइम मिनिस्टर डिसाइड, कौन लिखा है? नीरज चौधरी। कारगिल एक जुबा यात्री की जुबानी ऋषि राज ने लिखा है। Monsoon a poem of a love and learning, ये किसने किया? अभय के ने लिखा है। और उपयुक्त सभी इसमें सही हो जाएगा। 104 नंबर का क्वेश्चन देखते हैं, महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री ने अहमदनगर जिले का नाम बदलकर क्या रखने की घोषणा की है? तो महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री ने अहमदनगर जिले का नाम बदलकर क्या अहिल्या नगर रखने की घोषणा की है। याद रखिएगा, अहिल्या नगर रखने की घोषणा की है। 105 नंबर का, विश्व मौसम विज्ञान संगठन डब्ल्यू एम ओ ने पहली महिला महासचिव किसे नियुक्त किया गया है? तो डब्ल्यू एम ओ ने पहली महिला महासचिव किसे नियुक्त किया है?
याद रखिएगा सेलेस्टा सावले को, सेलेस्टा सावले को नियुक्त किया गया, सावलो को, सेलेस्टे सावलो को। सहकारी क्षेत्र में विश्व की सबसे बड़ी अनाज भंडारण की क्षमता सुविधा के लिए निम्नलिखित में किसकी अध्यक्षता में एक अंतर मंत्रालय समिति का गठन किया गया है? तो किसकी अध्यक्षता में? अमित शाह की अध्यक्षता में एक अंतर मंत्रालय समिति का गठन किया गया है। 107 का देखिए, ओमान में आयोजित पुरुष जूनियर एशिया कप 2023 का खिताब भारतीय जूनियर पुरुष हॉकी टीम ने किस देश को हराकर जीता? तो किस देश को हरा कर जीता? याद रखिएगा पाकिस्तान को हराकर जीता। 108 नंबर का क्वेश्चन, विश्व पर्यावरण दिवस 2023 की थीम क्या है? तो विश्व पर्यावरण 2023 की थीम क्या है? प्लास्टिक प्रदूषण का समाधान। याद रखिएगा प्लास्टिक प्रदूषण का समाधान इसकी थीम है। 109 नंबर का क्वेश्चन देखते हैं, कह रहा है जून 2023 में राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू को सूरीनाम ने अपना सर्वोच्च नागरिक सम्मान प्राप्त किया। ये पहला है और ये दूसरा है, यहीं पे आ गया सॉरी। मई 2023 में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को फिजी ने अपना सर्वोच्च नागरिक सम्मान प्राप्त की, प्रदान किया। तो ये भी सही है, दोनों इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। जून 2023 में राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू को सूरीनाम का अपना स्वर, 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 सूरीनाम ने अपना सर्वोच्च नागरिक सम्मान प्राप्त की, प्रदान किया और फिजी, फिजी ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को अपना, तो राष्ट्रपति जी को और प्रधानमंत्री जी को दोनों लोगों को प्रदान किया गया है दो देशों के द्वारा। ठीक है, तो दोनों याद कर लीजिएगा, नहीं तो कंफ्यूज हो जाएंगे। सूरीनाम कौन कौन है? द्रौपदी मुर्मू जी। नरेंद्र मोदी कहाँ जाएंगे? फिजी। तो नरेंद्र मोदी हर फिजा में ही रहते हैं, याद रखिएगा फिजी। यहाँ लिखा गया है national institute of ranking framework N I F ranking 2023 के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला और दूसरा बताइए इसमें कौन सा सही है। तो इसमें कौन सा सही है? भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान आईआईटी मद्रास को एक समग्र श्रेणी के तहत सर्वश्रेष्ठ शैक्षणिक संस्थान घोषित किया गया, तो ये भी पूरा सही है। और यहाँ आईएससी बंगलोर देश के शीर्ष 10 विश्वविद्यालय की श्रेणी में प्रथम स्थान पर है, ये भी सही है, सी वाला सही है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। 11 नंबर क्वेश्चन कह रहा है हाल ही में किस देश ने फतह नामक पहली स्वदेशी हाइपरसोनिक मिसाइल का अनावरण किया? फतह नामक पहली हाइपरसोनिक मिसाइल का अनावरण किसने किया? तो इस किसने किया? ईरान ने किया, याद रखिएगा ईरान ने किया। यहाँ लिखा गया डीआरडीओ ने उड़ीसा के एपीजे अब्दुल कलाम द्वीप पर मध्यम दूरी की बैलिस्टिक मिसाइल अग्नि किस प्रकार की मिसाइल है? तो जो वो जो अग्नि है वो किस प्रकार की मिसाइल कह रहा है एक सफल परीक्षण किया यह है। तो अग्नि जो है वो सतह से सतह की, सतह से वायु, या वायु से सतह, वायु से वायु, तो इसको बताना है कि तो ये अग्नि है सतह से सतह, याद रखिएगा अग्नि सतह से सतह है।
हाल ही में भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किस देश के प्रधानमंत्री से ने संयुक्त रूप से मोतिहारी अमलेखगंज तेल पाइपलाइन के फेज टू का शिलान्यास किया? तो किस देश के? ये नेपाल के, इनके साथ मिलकर किया संयुक्त रूप से। अब देखिए यहाँ लिखा गया है, मध्य प्रदेश की पहली सोलर सिटी के रूप में किसे विकसित किया जा रहा है? तो मध्य प्रदेश की पहली सोलर सिटी सांची को विकसित किया जा रहा है। ये क्वेश्चन पहले भी आ चुका है पिछले ही पार्ट में। भारतीय मूल के किस वैज्ञानिक को डच विज्ञान के सर्वोच्च सम्मान प्रतिष्ठित स्पिनोजा पुरस्कार से सम्मानित किया गया? तो किसको सम्मानित किया गया? याद रखिएगा, जयंतिया जायतिया गुप्ता को सम्मानित किया गया। ठीक है, डच विज्ञान का सर्वोच्च स्पिनोजा पुरस्कार जायतिया गुप्ता को सम्मानित किया गया। 116 नंबर का क्वेश्चन देखते हैं, एक्सपोसैट भारत का पहला पोलीमेट्री मिशन इसे किस संस्था द्वारा बनाया जा रहा है? इसे किस संस्था द्वारा? ए और बी दोनों सही हो जाएगा। ठीक है, इसरो द्वारा, रमन रिसर्च इंस्टीट्यूट के द्वारा। 117 नंबर का क्वेश्चन देखिए, किस देश में प्राकृतिक संरक्षण के लिए आईयूसीएन विश्व संरक्षण कांग्रेस 2025 का आयोजन किया जाएगा? तो आईयूसीएन का जो वो है कहाँ पे किया जाएगा? तो यूएई में किया, संयुक्त अरब अमीरात में किया जाएगा। 118 नंबर क्वेश्चन, किस देश के बीच उद्योगों और उद्योगों संघों की पहली गोलमेज संयुक्त बैठक 8 जून 2023 को नई दिल्ली में हुई? तो मतलब किन दो देशों के बीच? तो ये कौन सा दो देश हैं ये बताइए। भारत और न्यूजीलैंड है, याद रखिएगा, भारत और न्यूजीलैंड के बीच। और 119 नंबर का देखिए, फ्रेंच ओपन 2023 में पुरुष एकल का खिताब किसने जीता? तो फ्रेंच ओपन ओपन 2023 में पुरुष एकल का खिताब नोवाक जोकोविच ने जीता। याद रखिएगा, फ्रेंच ओपन 2023 नोवाक जोकोविच। ये विंबलडन किसने जीता? तो कार्लोस अल्कराज ने जीता, कार्लोस अल्कराज ने विंबलडन जीता। 120 नंबर का क्वेश्चन, हाल ही में संपन्न हुए आईपीएल 2023 में कौन सा कथन असत्य है? तो कौन सा कथन असत्य है ये बताना है। यह खिताब चेन्नई सुपर किंग ने गुजरात टाइटंस को हराकर अपने नाम किया, तो हाँ ये भी सही है, चेन्नई ने जीत लिया गुजरात को हराकर। चेन्नई सुपर किंग पांचवीं बार चैंपियनशिप चैंपियन बनी है, तो पांच बार कौन? मुंबई और चेन्नई दो टीमें बनी है। फाइनल का मुकाबला गुजरात के नरेंद्र मोदी स्टेडियम में खेला गया, तो ये भी सही है। इसमें से कोई नहीं गलत है, सभी सही है। ठीक है, असत्य पूछा है लेकिन कोई गलत नहीं है। 121 मिशेल बैटिस पुरस्कार 2023 से संबंधित निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए, तो इसमें कौन सा सही है? तो जगदीश बाकन ने 2023 का मिशेल बैटिस अवार्ड जीता, यह पुरस्कार यूनेस्को द्वारा दिया जाता है। तो आपका कौन सा सही है? एक और दो दोनों सही है।
122 का देखिए, अरब सागर में आए तूफान को किस देश ने बिपरजॉय चक्रवात का नाम रखा है? तो किस देश ने कहा ये मैं, मैं नाम रखूंगा, इसका नाम मुझे रखने दीजिए, बहुत मतलब बहुत जिद्द पड़ गई इनको, ऐसा नहीं है, मैं तो याद करवाने के लिए बोल रहा हूँ। तो बिपरजॉय, तो बी से बांग्लादेश, बी से बिपरजॉय, तो याद रखिएगा बांग्लादेश। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। पांचवें राज्य खाद्य सुरक्षा सूचकांक एस एफ एस आई के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो कौन सा कथन आपका सही है? तो इसमें कौन सा कथन है? यह सूचकांक भारतीय खाद्य सुरक्षा और मानक पदाधिकरण द्वारा जारी किया जाता, सही है। बड़े राज्य में केरल को पहला स्थान मिला। निर्यात में कौन किसको मिला था निर्यात सूचकांक में? तमिलनाडु को। यहाँ केरल में, तो यहाँ इधर पहला आ गया, ये इधर पहला आ गया। निर्यात में तमिलनाडु, खाद्य में इसमें केरल। छोटे राज्यों में गोवा प्रथम, तो छोटे राज्यों में दोनों पर गोवा प्रथम था, ठीक है। छोटे राज्यों में गोवा प्रथम है, तो कौन सा सही हो जाएगा? तीनों आपका सही हो जाएगा। 124 नंबर का देखते हैं। Khelo India university games K I U G 2023 के संबंध में कौन सा कथन सत्य है? तो बताइए ये कथन, इसका आयोजन मध्य प्रदेश में किया गया, तो इसका आयोजन मध्य प्रदेश में नहीं किया, गलत। पंजाब यूनिवर्सिटी ने के आई जी 2023 में पदक तालिका में शीर्ष स्थान प्राप्त किया, सही है। के के आई you ji Khelo India university games, याद रखिएगा, नहीं तो आप के आई यू जी बोल दी। कि सुमंगर का नाम जीतू बारह सिंघा नाम रखा गया, तो ये भी सही है। तो आपका कौन सा सही है? सिर्फ दो और तीन सही है। कौन सा? दो और तीन सही है। 125 का देखते हैं। भारत, फ्रांस, संयुक्त अरब अमीरात ने अपना पहला त्रिपक्षीय समुद्री अभ्यास कहाँ पे सफलतापूर्वक संपन्न किया? तो कहाँ पे संपन्न किया? ओमान की खाड़ी। तो भारत, फ्रांस, संयुक्त अरब अमीरात ने अपना पहला त्रिपक्षीय समुद्री अभ्यास ओमान की खाड़ी में संपन्न किया। एक चीज़ यहाँ पर हम नहीं बताए थे, यहाँ पे लिखा गया था इसका आयोजन मध्य प्रदेश में किया गया, तो याद रखिएगा ये मध्य प्रदेश नहीं होगा, ठीक है, मध्य प्रदेश नहीं, यहाँ लखनऊ कर दीजिए, ठीक है, लखनऊ किया गया। तो ये मध्य प्रदेश से बताया नहीं थे कि गलत है। इसका आयोजन कहाँ किया गया था? लखनऊ। लखनऊ में क्यों बताया? क्योंकि लखनऊ अपना पेपर है, आर ओ आर ओ या पुलिस किसी का भी, तो इसका इम्पोर्टेंट हो सकता है। खेलो इंडिया 2023 का आयोजन कहाँ पे? लखनऊ में किया गया। 125वां देखते हैं, ये तो हो गया, हाँ, ये हो गया, हो गया। ये भारत के पहले अंतर्राष्ट्रीय क्रूज पोत के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एमबी इम्प्रेस भारत का पहला अंतर्राष्ट्रीय क्रूज पोत है। इसे 5 जून 2023 को चेन्नई से श्रीलंका के लिए रवाना किया गया। जहाजरानी मंत्री सर्व सर्वानंद सोनोवाल ने पहले अंतर्राष्ट्रीय क्रूज पोत को हरी झंडी दिखाई। तो आपको बताइए इसमें कौन सा सही है? तो इसमें आपका तीनों सही है, ठीक है, याद रखिएगा। M empress M B empress इसको कहाँ पे अंतर्राष्ट्रीय क्रूज है या चेन्नई से श्रीलंका के लिए रवाना हुआ। 127 का देख, ECA international cost of living ranking Bharat के लिए के अनुसार दुनिया का सबसे महंगा शहर कौन सा है? तो दुनिया का सबसे महंगा शहर कौन सा है बताइए? ये न्यूयॉर्क है, याद रखिएगा न्यूयॉर्क है। 128 नंबर का आईएसएसएफ जूनियर विश्व कप 2023 के संबंध में कौन सा कथन सत्य है? तो बताइए कौन सा कथन सत्य है? तो इसमें इसका आयोजन जर्मनी में किया गया, सही है। भारत 15 पदक के साथ छः स्वर्ण, छः रजत और तीन कांस तीन कांस्य के पदक शीर्ष तालिका में शीर्ष पर रहा, ये भी सही है। ए और बी दोनों सही है, ठीक है। एक सौ उनतीस नंबर का क्वेश्चन देखते हैं, किस संस्था ने हाल ही में for all humanity the future outer space governance शीर्षक पर एक संक्षिप्त नीति जारी की? तो किसने जारी की? तो ये किसने? संयुक्त राष्ट्र ने जारी किया। 130 का नंबर का क्वेश्चन देखते हैं, जापान में आयोजित महिला जूनियर हॉकी एशिया कप 2023 के फाइनल में दक्षिण कोरिया को हटा हराकर किसने खिताब अपने नाम किया? तो किसने खिताब अपने नाम किया? तो भारत ने अपने नाम किया, याद रखिएगा। 131 का देखते हैं, लंदन सेंट्रल बैंकिंग द्वारा governor of the year award से किसे सम्मानित किया गया? तो गवर्नर ऑफ द ईयर कौन गवर्नर हमारे यहाँ? शक्तिकांत दास जी, तो इन्हीं को सम्मानित किया गया। यहाँ देखते हैं, 25 जून 2023 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किस देश में अपने सर्वोच्च सम्मान ऑर्डर ऑफ द नाइल से सम्मानित किए किया? तो ऑर्डर ऑफ द नाइल से किसने? तो नाइल नदी कहाँ बनती है, बहती है? मिस्र में बहती है, वहीं पे कायरो भी उसी पे नाइल नदी के किनारे है, तो ये मिस्र में हो जाएगा, याद रखिएगा। 133 नंबर का देखते हैं, डिजिटल भुगतान के मामले कौन सा देश शीर्ष पर है? तो डिजिटल भुगतान के मामले में भारत अपना शीर्ष पर है। हम सब हर जगह जाते हैं, पेटीएम, यूपीआई, फ़ोनपे हर जगह करते रहते हैं। 134 क्वेश्चन नंबर देखते हैं, चौथे राष्ट्रीय जल पुरस्कार 2022 के संबंध में कौन सा कथन सत्य है? तो बताइए कौन सा कथन सत्य है। जल संरक्षण के क्षेत्र में काम करने वाले राज्यों में मध्य प्रदेश को पहला स्थान मिला है, पहला सही है। राज्य स्तरीय श्रेणी में बिहार को आंध्र प्रदेश के साथ संयुक्त रूप से तीसरा स्थान मिला है, ये भी सही है, ठीक है, तो ये भी सही है। सर्वश्रेष्ठ उद्योग पुरस्कार बरौनी ताप विद्युत केंद्र बेगूसराय बिहार को प्राप्त हुआ, ये भी सही है। इनमें से सभी सही है।
135 नंबर क्वेश्चन देखते हैं, प्रथम जनजातीय खेल महोत्सव का आयोजन किस राज्य में किया गया? तो बताइए प्रथम जनजातीय खेल महोत्सव का आयोजन किस राज्य में किया गया? तो उड़ीसा में किया गया। हाल ही में किसे पूर्वोत्तर सीमा रेलवे पूर्वो या पूर्वोत्तर सीमांत का पहला ईट राइट स्टेशन का दर्जा प्राप्त हुआ? तो किसे प्राप्त हुआ? तो याद रखिए गुवाहाटी रेलवे स्टेशन को मिला है। गुवाहाटी रेलवे स्टेशन को ये ईट राइट स्टेशन का दर्जा प्राप्त हुआ है। हाल ही में एनएसी अंतर्राष्ट्रीय एनिमेशन महोत्सव जिसमें भारत पहली बार भाग लिया, इसका आयोजन कहाँ किया गया? तो बताइए इसका आयोजन कहाँ किया गया? तो इसका आयोजन कहाँ किया गया? फ्रांस में किया गया। ठीक है, एनएसी अंतर्राष्ट्रीय एनिमेशन महोत्सव। किस राज्य सरकार ने हाल ही में राज्य के पद्म पुरस्कार विजेताओं को ए दस हजार रुपये मासिक पेंशन देने की घोषणा की? अगर आप पद्म पुरस्कार पाए जाएंगे तो हम दस हज़ार रुपये आपको महीने देंगे। तो ये हरियाणा ने किया है। एक सौ उनतालीस का देखिए, दिल्ली में स्थित नेहरू मेमोरियल म्यूजियम एवं लाइब्रेरी सोसाइटी का नाम बदलकर क्या रखने का फैसला किया गया है? तब उसका नाम हो जाएगा प्रधानमंत्री संग्रहालय एवं सोसाइटी। याद रख लीजिएगा, प्रधानमंत्री संग्रहालय या सोसाइटी। नेक्स्ट चलते हैं, देखते हैं नेक्स्ट क्या है। 140 नंबर का है, किस राज्य सरकार ने जेलों का नाम बदलकर सुधार गृह किया है? तो ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अपने उत्तर प्रदेश से रिलेटेड है। तो उत्तर प्रदेश ने क्या जेलों का नाम बदलकर सुधार गृह किया है। 141 नंबर क्वेश्चन देखते हैं, मिस वर्ल्ड ऑर्गेनाइजेशन ने 2023 में होने वाले इकहत्तरवें मिस वर्ल्ड पेजेंट की मेजबानी के लिए किस देश को चुना है? तो बताइए किस देश को चुना है? तो ये आपको किसको चुना है? तो भारत को चुना है। याद रखिएगा भारत को चुना है। 142 नंबर क्वेश्चन देखते हैं, अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस 21 जून के उपलक्ष्य में एनसीईआरटी नई दिल्ली के द्वारा राष्ट्रीय योग ओलंपियाड का आयोजन 18 से 20 जून 2023 तक किया गया। कहाँ पे किया गया राष्ट्रीय योग ओलंपियाड का आयोजन? किसके द्वारा किया गया ये भी पूछ सकता है। राष्ट्रीय योग ओलंपियाड का आयोजन किसके द्वारा? एनसीईआरटी के द्वारा किया गया है। और ये कहाँ किया गया है? तो भोपाल मध्य प्रदेश में किया गया है। भोपाल मध्य प्रदेश में किया गया है। निम्नलिखित में से किस प्रेस को वर्ष 2021 के गांधी शांति पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? किस प्रेस को वो 2021 के गांधी शांति पुरस्कार से? तो गीता प्रेस को, याद रखिएगा गीता प्रेस को गांधी शांति पुरस्कार मिला है। 144 का देखते हैं, विश्व स्क्वैश चैंपियनशिप 2023 के संबंध में कौन सा कथन सत्य है? तो बताइए कौन सा कथन सत्य है। मिस्र ने मलेशिया को हराकर यह खिताब अपने नाम किया। इसका आयोजन चेन्नई में किया गया। तो ए और बी दोनों सही है। इसका ये ए यहाँ, बी यहाँ, सी है।
145 नंबर क्वेश्चन देखते हैं। I N S V Tarini यात्रा के संदर्भ में कौन सा सही है? इसमें बताइए कौन सा आपका सही है। तो ये इसमें कह रहा है यह 128 दिनों के बाद 17,000 एन एम समुद्री मील ट्रांस समुद्र अंतर महाद्वीपीय यात्रा सफलतापूर्वक पूरा करने के बाद भारत लौटा। इसमें दो महिला अधिकारियों सहित छः सदस्यीय क्रू दल के दल शामिल थे। इसका 23 मई 2023 को गोवा बंदरगाह पर स्वागत किया गया। तो इसमें कौन सा सही है? आपका तीनों सही है, एक दो तीन, ठीक है, ती-, तीनों सही है। कह रहा है चौथे राष्ट्रीय जल पुरस्कार के संबंध में कौन सा कथन सत्य है? तो बताइए कौन सा कथन सत्य है। तो पहले बता रहा हूँ सब कथन सत्य है, एक बार बढ़िया से ध्यान से पढ़िए। सर्वश्रेष्ठ राज्य की श्रेणी में प्रथम पुरस्कार मध्य प्रदेश को पड़ा है, तो एमपी पहले नंबर पे आ गया। सर्वश्रेष्ठ जिला श्रेणी में प्रथम पुरस्कार उड़ीसा के गंजम जिले को, याद रखिएगा गंजम जिला बहुत आता है न्यूज में, फेमस है, याद रखिए गंजम जिला। तेलंगाना के भद्राद्री कोठागुडेम जिले में जगन्नाथपुरम ग्राम पंचायत को सर्वश्रेष्ठ ग्राम पंचायत का पुरस्कार मिला, तो तेलंगाना के ग्राम पंचायत को सर्वश्रेष्ठ ग्राम पंचायत का पुरस्कार मिला। तो ये तीनों सही हो जाएगा, ये आपका डी वाला। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। एक किस राज्य सरकार ने नंद बाबा दुग्ध मिशन योजना शुरू की थी? ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत इंपॉर्टेंट है कि ये उत्तर प्रदेश से रिलेटेड है। तो उत्तर प्रदेश ने, उत्तर प्रदेश में अभी क्या हुआ, ये ये जेलों का नाम सुधार गृह कर दिया गया, इसके लिए भी फेमस था, याद रखिएगा। नंद बा-, बाबा दुग्ध मिशन योजना उत्तर प्रदेश ने शुरू किया। नेक्स्ट देखते हैं 148 नंबर, हाल ही में किस राज्य सरकार द्वारा लर्न एंड अर्न योजना शुरू की गई? लर्न एंड अर्न योजना किस सरकार के द्वारा? तो मध्य प्रदेश के द्वारा शुरू की गई लर्न एंड अर्न योजना। एक सौ उनचास नंबर का देखते हैं, हाल ही में किस देश ने इटली को हराकर अपना पहला फीफा अंडर ट्वेंटी विश्व कप जीता? तो फीफा अंडर ट्वेंटी विश्व कप किसने जीता? इटली को हराकर, ये उरुग्वे ने, ठीक है, उरुग्वे ने इटली को हराकर अपना पहला फीफा अंडर ट्वेंटी विश्व कप जीता। तो याद रखिएगा। वर्ष 2024 में आयोजन होने वाले 119वें भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की मेजबानी कौन करेगा? तो एक सौ नौवीं या वर्ष 2024 में आयोजित होने वाले 109वीं भारतीय राष्ट्र विज्ञान कांग्रेस की मेजबानी कौन करेगा? तो 109वीं भारतीय विज्ञान कांग्रेस की मेजबानी कौन करेगा? लवली प्रोफेशनल यूनिवर्सिटी, याद रखिएगा लवली प्रोफेशनल यूनिवर्सिटी करेगा। एक सौ इक्यावन देखते हैं, लास्ट क्वेश्चन, हाल ही में हुए निधन के संबंध में कौन सा कथन सही सुमेलित है? तो कौन सा कथन सही सुमेलित है? निर्मला बुच मध्य प्रदेश की पहली महासचिव, ओमान चंडी केरल के पूर्व मुख्यमंत्री, डॉक्टर मंगला नालिकर एक गणितज्ञ। तो ये सब तीनों सही हैं, ठीक है, ये इसी क्षेत्र से रिलेट करती हैं। इन, इन, इन सबका भी हाल ही में मृत्यु हुआ है, ठीक है। तो आज के लिए बस इतना ही। हमने पूरे 500 क्वेश्चन आपको करवा दिए हैं पूरे जनवरी से दिसंबर तक। अब आपका करंट में सिर्फ एक ही चीज़ चलेगा, क्या चलेगा? आपका घटना सार चलेगा। घटना सार अब आपका प्रैक्टिस सेट लगभग डेली आता रहेगा, ठीक है। तो घटना सार के लिए आप तैयार हो जाइए, पूरा हम घटना सार आपको रटा देंगे। इसका पीडीएफ नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में Telegram का लिंक दिया गया है, जाके वहाँ से डाउनलोड कर लीजिएगा। तो जय हिंद, जय भारत, नमस्कार, अपना ख्याल रखिएगा।